शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, पूज्य गुरु जी pandit pradeep mishra ने इस मंत्र के बारे में अपनी कथा के दौरान बताया है। अगर आप सुबह उठकर बासी मुंह इस मंत्र का जप करेंगे, आपको एक ही बार अपने मुख पर इस मंत्र को लेना है, आपका पूरा दिन बहुत अच्छा निकलेगा। साथ ही में पूरे दिन भर आपको सफलताएं प्राप्त होगी। अगर आपका दिन भी किसी कारणवश खराब रहता है, खराब हो जाता है, तो आप बस इसे बासी मुंह इस मंत्र का जप करिएगा। इस मंत्र को अपने मुख पर एक बार ले लीजिएगा। आपके सारे कार्य जो आप पूरे दिन भर में करने वाले होंगे वह पूर्णतः रूप से पूर्ण होंगे। साथ ही में बाबा महाकाल की अपार कृपा आपको मिलेगी। तो आइए जानते हैं shivpuran के इस चमत्कारी मंत्र के बारे में, किस प्रकार से आपको कौन सा मंत्र कब बोलना चाहिए, इसकी महत्वता भी हिंदू धर्म में बहुत ही अधिक महत्वता बताई गई है। साथ ही पूज्य गुरुजी pandit pradeep mishra ने इस मंत्र का जप करने को सभी को कहा है। तो आइए जानते हैं पूज्य गुरुजी pandit pradeep mishra का shivpuran का यह छोटा सा चमत्कारी मंत्र। हिंदू धर्म में मंत्रों का उल्लेख बड़े ही विशेष तरीके से किया गया है। यह आज से नहीं, प्राचीन काल से चला आ रहा है। पूज्य गुरुजी pandit pradeep mishra ने इस छोटे से मंत्र के बारे में कई महत्वताएं बताई है। आपको सुबह उठकर प्रातःकाल आपको बिना मुख धोए बासी मुख से आपको इस छोटे से मंत्र का जप करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का अगर आप जप कर सके तो 11 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का आप जप कर लीजिएगा। अगर आप ओम नमः शिवाय मंत्र को याद नहीं कर पाते हैं उस समय, तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का 11 बार जप कर लीजिएगा। महामृत्युंजय जाप एक बार आप सुबह उठकर कर लीजिएगा। इन तीनों मंत्रों में से आप कोई भी एक मंत्र 11 बार आपको जप करना है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको बिना किसी का मुख देखे इन मंत्रों में से किसी एक मंत्र का जप करना है। 11 बार आप किसी भी एक मंत्र का जप कर लीजिएगा। ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या मृ-, महामृत्युंजय जप का एक बार अवश्य आप नाम ले लीजिएगा। जो भी अपना दिन इन मंत्रों के साथ शुरू करता है उसके पूरे दिन में उसे सफलताएं प्राप्त होती है। जो भी वह कार्य करता है उसके साथ बाबा महाकाल की शक्तियां मौजूद रहती है, बाबा महाकाल का आशीर्वाद मौजूद रहता है। साथ ही में अगर आपके घर परिवार में लड़ाई झगड़े का माहौल रहता है तो एक बार आप यह इस मंत्र को प्रयोग करके अपने जीवन में अवश्य देखिएगा। आप जितनी बार जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इस मंत्र को सुबह उठकर बासी मुख प्रयोग करना चालू कर दीजिए। पूज्य गुरुजी pandit pradeep mishra ने इन मंत्रों के बारे में कई और बहुत ही अधिक महत्वताएं बताई हैं। अगर आप उन महत्वताओं को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। pandit pradeep mishra के इसी प्रकार की जानकारियाँ, उपाय आगे भी जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।